तो चलिए शुरू करते हैं आजाएं लोग स्टार्ट हो जाए गया थोड़ा सा टाइम लग गया इन फैक्ट साथ पंदर साथ करिक टाइम ही आ गया घर पहुंचने में टाइम लग गया सुनेल यद्वंसी जी हाव यू रामनिवास कैसे है अनिल कुमार यादोजी कैसे है सबी लोग आ जाए रोयल बाबू हाव यू राहूल यादौ बिक्टू बाबू गुड इवनिंग गुड इवनिंग भाई कैसे हैं पुन्ना सिंग जैसी राम आज राम नौमी है तो आप सबको राम नौमी की बहुत-बहुत सुपकामना है और बहुत कुछ रही है मस रही है परिवार ख्याल रखिए और खुद का भी ख्याल रखिए आयूस कैसे हो नमस्कार नमस्ते महादेव सवरब सरमा जैसी राम जैसी राम भाई बिक्टू भाई प्रणाव के आल है गुड मॉनिंग हाँ तुम्हारा गुड मॉनिंग ही हुगा होगा भी कैसा रहा भाया क्यां गयते परनाव आप आज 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 आद भी आगय थे समर भाई गय थे सब लोग गय थे आई होप आप आप अहाँ पे सबका अच्छे से उनको सांत वना देके और धंडांस बढ़ा के आए होंगे मेरे भाई पंकज भीया पंकज भीया नमस्ते कैसे हैं बहुत जल्दी मुलकात होगी बढ़ी आवा रही आपकी राम निमाज जी हलो भाईया संगम यदिवनसी थोड़ा बढ़िया समझा दीजेगा हाँ आज दिल से समझाएंगे एक दम बहुत ही प्यार महबबत से समझाएंगे तो हम लोग थोड़ा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और कुछ अच्छी बातों पर आते हैं कुछ बात करते हैं तो सबसे पहले तो मैं अंकल आपको नमस्ते बोलना चाहूंगा आपको पता है मैं आपको अंकल बोलता हूं सुरू से बोलता हूं और आपके जो बेटे हैं वो मेरे दोस्त हैं अभी आगे उनकी मर्जी क्या है लेकिन दोस्त मेरा रहा है तो मेरा दोस्त है उसको बोलने मे और मानने में मुझे कोई चक नहीं है, और मैंने आपको अंकल ही बोला, इसलिए मैं अंकल ही बोलूँगा, और बाकी, मुझे यह सब वर्ड यूज नहीं करना चाहिए, एक चमन चूतिये हैं, ठीक है, और सर, आप जो भी हो, मैं आपका नाम आम जानता नहीं था, ठीक है, कर जो बात करते हो ना एक नमर एक घटिया इंसान हो आप ठीक है यह वारा सच्छा लीच लीच मतलब जोंक होता है ठीक है तो तुम जोंक हो तो जितनी जल्दी आपके मनमा कुमख डाल के आपको खतम कर दिया जाए तो आप आप सुखी हो जाओगे हम लोग भी सुखी रहेंग मेरे दोस्त के पिता जी और उनका ये भाई अरे उनका चाचा तो सबसे घटिया तो चाचा हैं इसमें कोई डाउट नहीं है और सर जो भी चाचा है मार पीट मुक्का मारी दुनियादारी सर इस सब खाली बोलने की बाते होती है ठीक है कर आप घंटा कुछ नहीं पाओगे कुछ मुले तो जीरो क्योंकि आप खुद एक सुन्य हो जीरो समझते हैं और वो सुन्य नहीं कि एक के पीछे लगने के बाद उसको दस बना देगा आप वो पॉइंट वाले हो जो आगे लगता है उसके बाद पॉइंट लगा हुआ है तो यह अधिन नहीं जीरो ठीक है त आके विक्ती रादो से बोल लो कि तुम्हें लाइक क्यों भढ़ा दिया अरे वहां पहुए पर गया था किसी परपस से तो फ्रस्टेटेटेिट इंसान हैं क्या सुपरंश्टेटेटेट इंसान है आप? ड़िल ठीक है? आपकी मान सकता है रहे उसका लाइक बनादो उसका बहुत ही क्लोस थे भाईया मेरे और हमारी बहुत बात होती थी और सायद उन कुछ लोगों में से मुझे एक सवभा गिमला था कि उनके आकरी वक्त में भी मैंने भाईया से बात की थी फोन पे ठीक है तो वो बहुत पेन में थे आप जहां भी हैं आप बहुत याद है बहुत याद आई रहे हैं और आप बहुत याद आएंगे भाईया आपकी हर एक一定要 भीम लोग अ शानती दे और आप सब लोग प्लीज से आम बया के लिए प्रात्ना किजिए उनके परिवार के अच्छे के लिए हम सब हैं और हम इसारेंगे बहिया का और यह सब जो चुछ लोग कर रहे हैं इसके बाद हुए तो उस चीछा लेदर के लिए करते हैं तो पहले ये जो क्या नाम लेना भी मुझे पसंद नहीं है जो करके बात करता है उस इंसान की बात कर रहा हूं तो भाई तुम तुछ हो तुछ ही रहेंगे आप ठीक है और प्लीज ये सब आके किसी के बारे में जिन और आकाद से तीनों से अपसे वह बहुत उपर हैं तो उनके बारे में बोलना उलना नहीं है अच्छा मत बोला कीजिए सेकेंड आपने विक्की को जब अस तीस चीज में घसीटा वो भी मत किया कीजिए और दारू कम पिया कीजिए इस नाट गुड फर हेल्थ ठीक है दार लोग की बहुत पहले से जान पहचान है बहुत पहले से हम लोग एक दूसरे को जानते हैं लेकिन मुझे यह आना पड़ा बताना पड़ा रीजन बिंग कि अगर पब्लिक डॉमिन में आप आगे कुछ भी बोलेंगे तो उसका काउंटर पार्ट बोलना पड़ेगा अधर लाइव का खेल मुझे समझ में नहीं आता मैं वहचपुरी में और यह सार भयास का काम हैंडल करने के बाद ही मुझे यह लाइव वाला सिस्टम में आया और कि लाइव आके उसके पीछे अभी रीजन मुझे अभी समझ में आ रहा है क्या होता है कि कि अगर कोई भी चीज तो सर आप लोग के नॉलेज जो है आपके इन्फरमेशन वह बहुत ही जीरो थी बहुत ही छोटी थी इन्फरमेशन आधी थी इन्फरमेशन के साथ आप लाइव आ गये थे विच इस रॉंग और लाइव में आपने बहुत कुछ बोल दिया है फाल्टू जो की अगें इस लगें तो आपके तीन साल से अपने ब्रेक लिया है तो इंडस्ट्री बरबाद होग अगर आप इनको डिरेक्टर नहीं पकड़ते हैं तो यह आपकी फॉल्ट है, हम लोग की फॉल्ट नहीं है, आपकी सोच है, बात रही पिक्चरे नहीं चली, संघर्ष चली, राजय बाबु चली, निरवा हिंदुस्तानी चली, सत्या चली, वॉंटेट चली, अपनी क्या बो करो, इस पिक्चर साव मेट गुड मनी, तो वह एक आपकी बहुत गलत बात थी, कि आप इंडस्ट्री छोड़ दिये, तो इंडस्ट्री नहीं काम करती, दूसरी आपने बोला था कि स्याम भाहिया को, भाहिया ने कुछ दिन पहले, छे महने सालवर पहले से अपने पास बात है, और आप उनके करीबी कितने थे मैं बताता हूँ, as a director, music director भी आप ही, as a director, lyrics writer भी आप ही, as a director, producer भी आप ही, ये सारे कम आप खुद करते हो, ठीक है, कहीं भी आप, आप जितने लोग, अभी 6-700 लोग देख रहे हैं, आप सब लोग जाके देखिए, ये खुदी director हो होते हैं, ये खुदी lyrics writer होते हैं, तो sir, सारे काम आप करोगे, तो आपने तीन लोग के काम छिल लिये, आपने तीन लोग के काम छिल लिये, sir, so this is also, आप इस पर भी थोगा ध्यान दो कि आपने क्या किया है, और किस के लिए क्या किया, ठीक है, दूसरी बात, भाया लाइव भाया, भाया लाइव आए, और वो सच में sad थे, और जब ये information लोग पासे, मैं continuous touch में, तो मैं एक एक चीज दिखाऊंगा भी, मैं continuous touch में था, स्यामभिया के भतीजे के साथ, और स्यामभिया की वाइव के साथ, जो हमारी भावी है, उनके साथ, मैं हमेशा मेरी, आप लोग ये सब चीजे पता कर सकती, ये कोई बनावटी बात में, इन लोग की तरह बात नहीं करता, continuous touch में था, और second आपने बोला कि भाया को कि तुम यूपी में ही थे, तो चले क्यों नहीं गए, फिर आपकी information गलत थी, हम लोग पिछले चार दिन से चंडीगड में थे, धनजे भया, धनजे भया की फैमिली के लिए हम लोग ने क्या किया, क्या नहीं किया, मुरे बताने से अच्छा है सर, आप प्लीज धनजे भया के फैमिली से पूछिए, और मैं आपसे इतनी एक रिक्वेस्ट करूँगा कि पता करने के बाद लाइव आना, और बताना, और आप सब लोग भी मताता हूँ, यह चीजी बताने वाली नहीं है, ऐसा यह लोग ने भराम फैलाय हुआ है ना, कि बताना जरूरी होता है, क्योंकि आप लोग काम क्या है, कोई बंदा अपना इमोशन दिखा है, लाइव आके पंचाइद करो, आपका तो एकाउंट हो ग हम लोग के फैन चाटू करता कर रहे हैं, आपके फैन गाली दे तो कोई बात नहीं, हमारे फैन गाली दे तो हम लोग गाली दिलवा रहे हैं, मतलब जिंदेगी में कुछ काम नहीं है, हम लोग यह करते हैं, इनका एकाउंट ब्लॉक करो, आपका सर फेसबुक ब्लॉक क्यो करवाएंगे cobra post तो है नहीं आप किया कोई बहुत बटा खुलासा करने वाले थे क्या खुलासा कर दिया 40 मिनट के लाइब में आपने जीरो जीरो इस रफ आप ने अपनी बाते की कि मैं महान था मैं महान प्रोढूरीर जिए लोग बालोक जी तो प्रोणीं बाइन प्रोढूरॉजर नहीं है उसको आप जो होड़ा ना हीरो बना दीजे पहली बात तो मैं तो यह आपने नहीं किया तो आप ग्यान बहुत कम नहीं सेकेंड आपने बोला कि यार एक आदमी जो अपने भाई का नहीं इतने 35 साल 30 साल साथ में रहा है उसका नहीं उस पर ज़्यादा दुख नहीं जताएगा और एक राइटर पर जता रहा है सर क्या होता है कि बाई के साथ जब भाईया रहे हैं उस समय मुफलिसी की जिंदगी थी आपको पता नहीं होगा क्योंकि आपने साथ देखी नहीं होगी ये बहुत गरीबी से उपर उठे हैं और जब गरीबी से उपर उठे मेहनत किया और आगे बढ़े उसके बाद जो जे चवहान जी हो ऐसे लोग रहते हैं जिनको बूल दियाता है कि भाई हम लोग यहां पर आप गाने वाने कर दो श्याम भिया वस हमेशा एक्टिव हमेशा एक्टिव और आप यह बताओ आज एक पिक्चर बना रहे हो आपको कैमेरा मैन है जो अच्छा काम कर रहा है और उस साथ नहीं होगा क्योंकि आपको टेक्नीशियन जिन सबोकर से फरक नहीं पड़ता आपको फरक पड़ता है साथ यह दो तीन लोग हैं उनसे तो हम लोग को फरक पड़ता है एक लिस्ट भाईया को फरक पड़ता है कि उनके साथ जो जुड़े हैं उनका अच्छा बुरा मे वो हमेशा साथ देते हैं उनका, वो देते रहेंगे और वो लाइव थे, मैं बगल मठ़ा था, मैंने भी उनका लाइव लाइव किया था, वो एक्चुली मैं साड होके रोने लगे थे, और वो देख के मैंने, आप देखोगे तो मैंने बीच में अपनी लाइव बंदी किस में खुद रोने लगा तो विए सो इमोशनल लेकिन आपको क्या लगा कि उंगली खोद के कर रहे हैं सर आप एक बार लाइव थे आपने अपने आखे खोदी थी क्या उंगली से कि मैं फांसी लगा लोंगा मुझे परिसान कर रहे हो तो आपको जो जैसा करता है न इतना हम लोग सोचते हैं आप हमेशा पुरी इंडस्ट्री का एक पार्ट आप है जो हमेशा आपको लाइव आना जरूरी होता हम लोग कुछ भी करेंगो उसका लाइव आप जरूर आप जरूर ग्यान दोगे हमने यह किया हमने वो किया तो अब मत दो अपने कुछ नहीं क कि आपके पास उनके पैसे निकल रहे हैं तो प्लीज हाँ जोड़के मैं बता रहा हूं उनके पैसे एटलिस उनकी फैमिली को पहुंचा दो काम आएंगे प्लीज इस रिक्वेस्ट कुछ तीन लाग के करीब है माउट उसके बाद सर एक चीज और अपने असर प्रॉब्लम य आने आओगे, दुसरा कोई मेहनत करे, आप ऐसे स्मायल करने के प्लीज आओगे, सर आप भी कर सकते हो आप भी कर सकते हो, आप भी कर सकते हो आप बोलो ना कि मेरे बहुत करीबी थो, अपने करना था भी सर आप की बीरिस्पॉन्सिब्लिटी बनती है कुछ स, Collectivity का है क्या क तो आप हमारे 50 लाग इंतजार मत कीजिए उच्छा करना बंद करने से हम लोग तो खराब इंसान हैं आपके हिसाब से हम लोग तो खराब इंसान हैं हम लोग ने किसी के मदद की ही नहीं, हमें किसी से फरक पड़ता ही नहीं, हम तो इंडस्ट्री डुबाने के लिए आएं, तो सर आप महानो, प्रभू, दीन दयाल, आप जाके पहली बात तो यह जो उनका पैसा ता हक का पैसा, कम से कम वो वापस कर दो, उसके अलावा आप इ कि आपने ये किया, आपने वहाँ जाके कुछ बोला, वो आपसे नहीं हो पाएगा, वो भी मैं आपको आज बता रहा हूँ, कर दोगे तो थैंक्यू है अडवांस में आपके लिए, लेकिन आप करोगे नहीं, कम से उनका जो हक का पैसा है, वो दे दीजेगा, और आपकी सम किया, आपने विक्की को किया, लेकिन आपने, खिसारी जी को फोन नहीं किया, आपने नंबर नहीं है, यह बात ही नहीं करना है, प्रोबलम पता था कि आपने सबसे बात कर ली, इन्फॉर्मेशन ले ली, और अब लाइव आ गया, हलो मैं पौनाअ डिम का, मेरा आईडी ब help करने के प्रियास कर रहे हैं तो आपने भाया को भी एक call कर लेना था आप मुझे call कर ले थे मेरा भी number है आपके पास sir आप मुझे call कर ले थे कि तुम लोग कुछ कर रहे हो कि इसी बनावटी बाते कर रहे हो तो मैं आपको पताया होता कि नहीं हम लोग कुछ कर रहे हैं लेकिन आपने हर जगह से छोटी-छोटी गलत-गलत या जो भी information थी आपने ले ली और उससे अपनी एक मन गधन कहारी मनाई जिसको script बोलते हैं आप you are a good director, writer तो आप हैं हैं आप director हैं, producer भी है, lyrics writer भी है music director भी है तो आपने वो एक छोटी सी फिल्म बनाई 40 मिनट की और फेस्बुक पे लाईव आके आपने वो picture narrate कर दी, सुना दी सारे लोगों को ये fan, वो fan, ये सब हम लोग कभी नहीं बोलते हैं, आप बोलते हो ठीक है, आपके fan कम है या ज़्यादा हैं, उससे हमें लेना देना नहीं होना चाहिए आप एक, आप एक separate entity हो और जो आपके बेटें, हमारे भाई, वो एक separate entity है आपने जबस्ती अपना ID ब्लॉक ब्लॉक करके आप उनके ID से आगे कि चलो यार मुझे 10,000 लोग और extra मिलेंगे अफकोस मिलेंगे ठीक है, which is wrong अब हम लोग ने किया क्या ये सब चीजे दिखाने वाली नहीं होती है लेकिन मैं sorry बोलता हूँ, पहली बात तो श्याम भिया सहीं sorry बोलता हूँ कि अगर आप, आप होते हैं और हम लोग किसी और के बारे में बात कर रहे होते हैं तो आप 5000 गाली दी होते हैं साम भी अभी लेकिन ये आपके लिए ही है और बहुत गलत फालतू चीजे कर रहे हैं कुछ लोग तो इसलिए बताना ज़रूरी है हम लोग ने क्या किया मेरी ये बात ओफिसियल है और मैं अप ओफिसियल इसको रखो और हम आपकी तरह जूट ज़काट बाते नहीं करता हूँ मैं बहुत सच और कड़वी बाते करता हूँ ये मेरी भावी से बात हुई थी उनकी वाइफ मेरी वाइफ से जब भावी से बात हुई तो भावी ने बताया उसके पहले दो दिन पहले मेरी भाईया से बात हुई थी कैसी है तो उन्होंने बता तबियत थोड़ी खराव है बट ठीक है कोईसा दिक्कत वाली बात नहीं है में कुछ होगा तो बताईए गाथ जैसे वह मस्ती वाले मूड में रहते हो अपने मस्ती में थे उसके कुछ दिन को बाद फिर मेरी वापस बात हुई तो he was not okay मतलब सांस बोले तुम मेरे से बताए कि सांस वास लेने में दिक्कत हो रही है तो बट अभी मैं आराम कर रहा हू ठीक हो जाओगा ठीक है उसके बाद मुझे भावी का फोन आता है डेट भी बताता हूं मैं रूप चाहिए आप लोग सब बताता हूं है आप लोग इतने बड़े वाले हो 17 तारिक की बात है चाहिए 17th of April तो 17th of April को हम लोग बताए गया कि उनकी तब्वे थोड़ी और खर इससे अप्रोच किया एक चीज मैं क्लियर कर दू हमने रवी किसन जी को फोन नहीं किया करेक्ट बात है नहीं किया जूट क्या बोलना उसमें लेकिन उनके जो पीसो हैं गुड़ू पांडे जी आप नाम याद कर लो और उनसे जाके पूछना कि फोन आया था कि नहीं आया कब दो दिन पहले जिस दिन भाया का डेथ हुआ उस दिन दिनेश जी को फोन नहीं किया था हम लोग उस दिन लेकिन प्यारे ललकवी जी गुरू जी को फोन हुआ था और गुरू जी नहीं ये बात दिनेश जी को बताई थी अब आप सोचो मैं मैं परिसान हूँ अपनी फ पढ़ी जी पाल गया था ठीक है उन्होंने response नहीं किया तो नहीं किया यह बात सच्छे और पता कर लिए गउनी से दिनेंश जी को फोन नहीं किया था पेरलल कभी गुरू जी को फोन करकर नहीं करते तो उसी स्कूल में अभी आप फेल हो गए हो जब होगा तो आप आके बताना हमारे को तो अच्छा तो इसमें कुछ लालू तो आप किसी गाले को लोजमत करो यार वो जो कर रहा जाने दोस्कों तो हम लोग कुछ और बात करते हैं इन गदो के चक्कर में अपस जाता है तो उनको हम लोग ने फोन नहीं किया था वो अपने आप फिर गुरु जी ने बताया उनको और फिर जो भी बाते चीज़ें यह हैं एंपी ओपी यादो आपको दिखाई दे रहा होगा ठीक है अगर यह दिखाई दे रहा होगा मैं इसका ब्राइटनेस बढ़ाता हूं इन फैक्ट तो साथ आप लोग अच्छे दिखाई देगा देट देखीगा देट यह 19th April है यह कुछ जो चुरकट लोग होते हैं उनकी तरह यह कोई एडिट पेडिट नहीं है ठीक है इसपे कोई पंचायत मत करना है एडिट पेडिट नहीं तो फिर ठीक है 19th April ठीक है यह देट है स्याम भईया का नंबर वाँ फोरोड किया गया होगा यह देख लिजे पहला यह फर्स्ट है 19th April यह हैं अमभी केस पांडे जी ठीक है 17th April 17 तरीक स्याम भिया का अधार कार्ट जो उनकी भावी से मैंने मंगाया था मतलब उनकी वाइप से मेरी भावी से मैंने मंगाया था क्या होगा क्या-क्या लिखा है यह सब आप देख सकते हो 18th April को फिर वापस फॉल अप किया गया है ठीक है तो हम लोग ऐसे लोग है यह डिटेल बेज के नहीं छोड़ा नहीं 18th तरीक को वापस फॉल अप भी किया गया है आपको इससे तो समझ आएगा नहीं यह एक चीज़ हो गई तो हम लोग नहीं किया सेकेंड मंडे ठीक है मंडे को क्या डेट था मैं प्रताता हूं मंडे को मंडे अठार उननिस तारीक तो उननिस तारीक यह स्याम भिया के भतीजे का नंबर है यह आप लोग देख लीजे यह रिशू रंजन विचार जैसा करेगा चाहिए वह भी आगे करना है एकदम करेक्ट है लेकिन ना कुछ लोग को बताना जोड़ी ने को हमेशा गंदगी करते हैं इंडस्ट्री खराब है फलाना है कोई कुछ नहीं करता भाईया आये रोए तो बेकार में रोए उनका कुछ मतलब मतलब नहीं था आखो मैंसे उंगली करकर के रोए जब वो रोए थे ना वह आत्मत्या पात्मत्या बुलने वाला उस समय उंगली कर रहे तो उनको लगा यह मैंने डॉक्टर अनिल त्रिपाठी यह पता कर सकते हैं आप लोग कहां पर हैं डॉक्टर अनिल त्रिपाठी जी गोरखपुर मेडिकल कॉलेज में हैं इनका नंबर हम लोगों को सीएम योगी आदित नाच जी के पीए ने भाईया को दिया भाईया से फिर मुझे मिला मैंने आगे पॉरोड किया फिर यह नंबर भी उनका दिया मैंने ठीक है यह टाइमिंग देख लीजाए अप लोग यह चार बच के 11 मिनिट है चार बच के 11 मिनिट उस समय तक जब तक स्याम भया का नंबर चालू था उनका नंबर बाद में बैटरी डेड़ होने की वज़े से बंद हो गया था फोन तो हमने फिर उसके उनके बतीजे किस पर गया जब तक भया का था तो भया के नंबर पर देखी गा ठीक है यह देखिए यह लोग बेतिया से निकले थे तो मुझे फोन कहा था कि हम लोग बेतिया से निकल रहे हैं तो फिर हमारा फ्रोसिस स्टार्ट हो गया था उस समय मुझे पता चला कि यार उनकी सीरियस है हालत और वो परिसान है उनकी बहुत कमजोर होती जा रही है तो फिर हमने उस पे action लेना इस्टार्ट किया तो ये स्याम भिया का नंबर आप लोग ये देख सकते हैं स्याम भिया का नंबर है स्याम भिया को हमने बताया क्योंकि उनके भतीजे के पास ही था ये नंबर तो मैंने उनको बताया कि आपको इस building में जाना है PSHMY building देखी लिखा हुआ इसके उपर और डॉक्टर अनिल से मिलना है ये message किया था मैंने उनको 3.36 पे 3.36 पीम से Monday 19 तारीक को जिस दिन ये हुआ था सब कुछ उसके उसके पहले मैं continuous call पे था मैं ये सब आपको details मिल गयोंगी आई होप तो continuous call पे थे उनको क्या करना है जब बेतिया ये भी बता दो information लिख लो और याद रखो फालतू की बात आइंदा करने से पहले कोई भी और वो उँँ आ करने वाला खास करके वो जब बेतिया से वो लोग निकले थे तो उनका जो oxygen level था उक्सीमीटर में ये तुम कुछ जो दो तीन गधे ना उनको पता भी नहीं होगा चीज़ ऑक्सीमीटर होती ही यहां लगाते है तो oxygen season level 61% था जैसी यह भी वात उनके भतीजे ने बताई है ठीक है उनका 61 जैसी उनने 61 बताया तो हम लोग हरकत में आ गए उनके साथ उनके सासूर जी भी थे वह भी continuous फोन पर थे के अरों क्यों सफाई दे रहे हो भाई जीने कोई काम नहीं है वैसे लोग को दूसरों को की फट्टे में टांग डाने की नहीं कोई बात नहीं वह नेक्स ताम से नहीं करेंगे ऐसा या तो जब करेंगे तो इंफॉ सीजन लेवल आने के बाद की बात कर रहा हूं ए मुझे प्राइविट हश्पीटर में लेग जाना घिπα्ट बता रहा हkę तो इसको फैक्त की स्तेञी में में रखना और यह पन की जयना टीक है वाली अपन वह वाली बात है तो इस ओके तो भाइया एक्टिव हो गए ते और सारी चाहिए लगते हैं फिर उनसे मेरी बात भी हुई है मैंने हमने कहा है कि आप प्लीज अच्छा इस चीज में एक और भी आदमी है he was there and he was talking उनका नाम है विकास सिंग विरभपन तो विकास भी भी बात कर रहे थे विकास भाइया नहीं दो तीन पीसो लोग को फोन किया है ये बात आप पता कर लेना तो उनसे बताए कि आप गोरखपूर मेडिकल कॉलेज में जाए वहाँ बात हो गई आपको बेड मिलेगा लेकिन वो लोग थे कि नहीं हमको प्राइविट में जा भी बात हो थे उनके भी कॉल आ रहे थे मैं भी कॉल कर रहा था जोन के बतीजे से उनसे में प्रापर बात हो थे तो वो डर गया था बेचारा वह आई गैस की वो ज़्यादा बड़े नहीं है मतलब लड़का ही है वो वो डर गय थे बहुत आवाज दम रोना वो तो रो ही रो रहते हैं भाया यह है तो फिर मैंने उनसे पूचा कि oxygen level क्या बता रहा थो उन्होंने कहा 31 31 31 बेतियस जब निकले थे तो उनका oxygen level blood में 61 था 61 परसेंट जब तक वो गोरकपुर के पास पहुचे हैं तो उनका was था 31 राष्कमhoर ripandia putra mowin में पागल हो गया पूत राष्कर मूँ पूतरमँ में हैं कि अपने भाई मूँ में हैं उनका call है जो करना है वो करें जबर जबरदस्ती आके मू मि Hem dön unlucky ना करें तो मैं बता रहा था कि 31 हो गाया था 31 ओने बाद वीवर लाइघ कि यार यह तो बहुत ज़्यादा सीरियस हो गया है और लिटरली बता रहा हूं हम लोग चंडीगड में थे चलो जब इतना सब है न यह भी देखो कहां लेता हूं चंडीगड टू मंबई डेट अच्छ में डेट लिखा हूं है 21st एप्रिल यह सब आदत नहीं है बताने की लेकिन ना कुछ लोगों के लिए बताना पड़ता है ठीक है कुछ लोगों के लिए बताना पड़ता है तो मांसिक्ता खतम हो चुकी इसलिए मौइ पर यह नहीं सुरीयाक लोगो देख सब्सक्राइद का रहा हो तो एल मैं अजy कोई देखांग है ना कि यह चाला कुछ ना करिकी का लाेम यह पासा नहीं अगर आई नवा तो यह बरत करें पर निदक तो हम लोग ने उनसे बोला कि डॉक्टर अनिल को प्लीज बोलिए कि वो लोग सामने खड़े हैं वो कर आदमी क्या करेगा हम वहां पे खड़े नहीं है हम लोग भी एक ऐसा पैंडेमिक है यह ऐसी महामारी है जहां पे एवरीबडी इस इन बैट सिचुएशन सब परेशान ह तो हम लोग यही कर रहे थे भाईया बार बार यह बोले थे उनसे बोले और वो वहां से दुसरे फोन पर लगे हुए मैं इस फोन पर मुझे इंस्ट्रक्शन दे रहा है मैं उनको आगे बता रहा हूं यह सारी चीज़े चल रही थी तो हम लोग से जितना बन पाया से डारेक्टर रहा है ठिक है तो ऐसा नहीं होता है अब एक और बहुत ही खराब बात बोली गई थी कि वह बहुत संपनन थे बहुत संपनन थे स्याम भया वह च्छा काम किया है और उन्हनें महनत से किया है बहुत हमाय असल ज़ीर ऑएर सितने चाहिव eh बहा है नहीं पील सभी कि उतना नहीं पता है अपको बात कर love me love me ravin di उतने गंट आ parte बात लोगिए एक प्लेट में खाना काथे थे आपको बताने का रहत नहीं सllesक्रष्पos कि पता हो हैं यह एक बात की तो प्ता है है कि उनकी फैक्टरी में बात कि नाम का पूड़ख्ट है कि सारी समूसा हैं कि सारी गुलकप्पे something like that वो आयते बोलने कि मैं ये करना चाहता हूं भाइया ने कहा कि हां करो ना इसमें क्या problem है आप इतने बड़े हिताइसी हैं तो आपको इपा पता है कि उनका बीच में अभी दो मेने पहले उनकी factory में raw material खतम हो गया था और raw material खैदने के लिए उनके पास पैसे नहीं थे यह पता है यह बात बता है मतलब मैं सच बता रहा हूं I'm so sorry यह चीज बताने वाली नहीं है लेक थे थे तो उनको पैसे दीएगए अप राइटर करते हो ना उनको रायटर के नाम पे पैसे नहीं दीए गए यह थे और भाले के लेकoga यह तो आएफ़ बढ़नी चाहिए अब घ्यक कि पागल हो जाओगे करो और बताओ तो बोल्ता है न बता तो कुछ करता ही नहीं है इसको तो अग। उसको किसीने अपना emotion दिखा दिया तो वह देखार के घड़ी है आंसु मैं आके जब intervene की आपके साथ Yeah रहे को लोगे ने weine सुना है क्या सरकार और सेकेंड बहुत इंपोर्टेंट बात आपने जो एफायर किया है ना इसको प्लीज खतम करो जो आपके पास रखा होगा मत्रेलियल मसाला आप उसको प्लीज जाके वहाँ पर थूख ठाक के आ जाओ रखो मत आपने पता क्यों रखा है कुछ है नहीं पहली बात आपके पास आपके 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 बोलते रहते हैं उसके पूरा बयान नहीं दिया है अरे सरकार मेरे प्रभू प्लीज जाके पूरा ग्यान देखे आओ ना देखे आओ सबसे गंदे इंदान हम लोग की इंडस्टी में लोग जेल वेल बेजो क्यों हम लोग के खुला बाहर रखे हो आपके आपके पास वह रखा है अपने इसी पुडिया जब अस्क्रिप्ट में रखा है बीच बीच में आके एक देना है जा गए न धंबर आप पता अपने जो live आया उसके रिलेशन खरब करनेंआपकी आपकी बीचे में रिलेशन खरब हो जाएगा आइनो कि हो जाएगा लेकिन उसके जिम्मदार आप होंगे करीर के में कुछ होएगा उसके जिम्मदार भी आप ही होंगे क्या पता हो भी मुझे क्या मालो आपका भाई के तो करीयर बना नहीं तो पहली ऑक्सीजन आप उनको देना हेंदा आप अजली पिक्चर जवाब डरेट तो प्लीज उसमें उस उं-उं को लेना एक्टर और दारुपी लाग एक्टिंग कराना वो अच्छी अक्टिंग करता है दारुपी के ऐसे इसे मुक्का दिखाता है मार दूंगा का मार दोंगे भाई को भई दी करनी पाओंगे तो माइसर पांच लाग की बीढ में ना जब खड़े होते हैं भाइया तो टाच करने के लोग मरते 23 मैं तों उसमेंसे भी आप उनके साथ बनाना उनको सुपरिस्टार बना दोगे ना आप उस दिन आपका चरण ऐसे पकड़ेंगे उसमें पानी डालेंगे गंगा जल और पी जाएंगे ऐसे भी आप पूझनिये हो जितने भी पंडित और ये लोग हम लोग के आज पास है जातिवाद वाली बात नह आप पर चुने में आज तक पैरी छुए है विवेक सिंह राजपूत इसलिए तुम लोग इस विवेक सिंह को गाले देते हो आरे हम राजपूत हैं हमारे बनावटी चवन्नी का भी नहीं है सुद्ध वाले मेरे कोन में राजपूत ही है तो इसका मतलब क्या है अब हम तीन-चार चीज़े क्लियर कर दी हम लोग ने क्या किया था मैंने फैक्स दिखा दिये स्याम विया का आपके पास जो पैसा है प्लीज उनको रिटन कर दीजे उनकी फैमिली को ज़रुरत रहेगी और हम एक्सपेट करेंगी उसमें थोड़ा सा बढ़ा के दे एक ग्यारा वजल जाएगा कि सारी भ्या ने क्या किया उनके लिए आप पता कर लेजेगा उनकी फैमिली से पता कर लेजेगा बता देंगे आपको ठीक है और आप ऑक्सिजन है कि कर्मन डायक्साइड वो जितने डिरेक्टर बाकी लोग भी है न वह भी ऑग्सिजन है एवरीबडी इस स्च्가 मुटोर्य आफ्य एकट्र आपको रिस्पेक्ट चाहिए तो सबको रिस्पेक्ट चाहिए आप जुट बोलोगे तो मुट किदेंगे आप जितनी बार जुट बोलोगे हम लोग इतनी बार सच बोलेंगे नहीं तो आप सच बोलना सीख जाएए अप सच नहीं बोलते हैं यह मेरा बहुत बड़ा प्रॉब्लम है आप सच बोला कीजिए ठीक है और वो उस आदमी को जो है न उहां वाला उसको सही कराई है वो गलत आदमी है आदमी ही गलत है वो तो बस यहीं बताना था ज़रूरी था और आज कुछ लोग गये थे भाईया स्यांबिया के घर पर तो उन्होंसे बात नहीं पाई जब होगी तो पर चलेगा और हम लोग सब ट्राई करेंगे कि भाईया की जो भी मदद थो हम लोग करें होती अलग डिफरेंट टोन की आवास थी तूस टोन होते थी कि मैं अगले साल फॉर्चनल होंगा तो अगवान करें भाईया की आपके बेटे या फिर भावी कोई भी फॉर्चनल ले ले जल्दी जल्दी और बस यह होना चाहिए आपके ड्रीम्स पूरे होने चाहिए और कि बहुत याद आएगी जब जब वो भाईया को मजाख में बोलते हैं अरे पागल कर दोगे क्या है यार यह बहुत याद आएगी आपकी और यॉर आलवेज इनार हाट हमें साथ दिल में आप और बता नहीं सकते ही इस इस बिग लॉस बहुत बड़ा लॉस है भी मैं परिसान करना बंद कर दीजिए आप लोग और पहले पता कीजिए सच्चा ही क्या है उसके बाद आके बताए कीजिए हम लोग ने बहुत ट्राई किया था और वो रहते ना तो सब्सक्राइब हम लोग को है और उनकी फैमिली को है और मैं फिर से बता रहा हूं कि जो उनका प्लीज उनको उनकी फैमिली को दे दीजिए और अगली बार प्लीज फैक्ट पर आए किजिए और आपकी आईडी पर हम लोग कोई ब्लॉक की लिगाते हैं हमारा इतना खुफिया तंतर नहीं चलाते हम लोग बाई छोटे इंसान हैं आपको गाली गलोज हम लोग नहीं द पर दाना था कुछ अगर पॉइंट चूडिया होगा तो भी सौरी आपने लंबा चोड़ा भासन दिया था कि उसमें बहुत कुछ था कि मैं नहीं तो इंडस्ट्री नहीं पलाना डिम का इंडस्ट्री है सर हिंडस्ट्री थी और इंडस्ट्री रहेगी लोग आएंगे जा देल पहुंचवाइए यह मेरी आपसे परात्ना है और अगर नहीं है आपके पास कुछ तो आके लाइव भी लाइए और माफी मांगिए कि भाई हम तो उल्टा-पुल्टा बोल गए थे और यह सब आपने बोला ना कि मुझे परिसान कर रहा है आपको एक बार भी उन्हों को लिना देना नहीं है जैसे आपके वाले से आपका लिना दा नहीं होता है टापके फैन तो हमारे ऑन भी फैन घीक है तक Pve को थैन को भेन हमारे हम लोगे फैन को चाटू करता और प्रको ब्री इसा बंद कर दीए स सच Review न gga बड़े आतभा ठीक है चलिए थैंक यू सो मच अरे विजे भया अरर मादे मुंबई आ गया आच जल्दी मुलाकात होगी आपसे नहीं जानते हैं विजे बहुत गलत बात हो गई थी यह लोग न क्या था कि वह आके बोलते नहीं है तो यह इन लोग का है कि नहीं उंगल करो उंगल करते है तो पागल तो हम लोग नहीं होने देंगे यह इतने एक हजार लोग तो हमारे पास अगर भया के वजह से आ गया है तो आप सोची कि उनके पास कितने हैं समझ रहे न सरकार आपके पास नहीं है तो प्रब्लम आपकी है ठीक है और हम लोग ने कोई जाती वाद नहीं किया जाति वात सहथ आपके दिमाग में इसलिए आप जाती वात करते रहते हैं, जाती वात मत किया कीजिए देखीए, हो एक याद हो के हो के राजपुत को रखा हुआ है न už अनोने, नहीं, नहीं रखना चाहएता, है की है कि नहीं राजाबाबू, निरवाइंदुस्तानी, संघर्ष, मेंदी लायक रखना, रिसेंटली अपनी, फिर वांटेट, सत्या, यह सब पिक्चरे चली हैं, ठीक है, आपके बताएं नहीं बताने से फरक नहीं पड़ता, यह पिक्चरे चली हैं, जाके आप पता करें न, आप कोड़ कीजिए, और एक बात, जो गाना दो तीन दिन रिलीज नहीं हो रहा है न, वो एक्चली भाईया कहीं मन था, कि गाना रिलीज नहीं किया जाए, एक छोटी सी सर्धानजली हम लोग की तरफ से, श्याम बयाक कुथी, कि दुख में थे तो इसलिए कोई भी हैपी गान और गाने वाला काम नहीं करना जाए, इसलिए दो तीन दिन दिन तक भी है, गाने नहीं जो आ रहे हैं, इसकी बीचे रीजन यहीं है, चलिए, भाई-बाई, थांग्यू सो मच, आलम, थांग्यू, लवई-बई, वचिंग, थांग्यू सो मच, चलिए, टिंकु जी, भर समझ रहे ना जो जैसा करनी वैसी भरनी वाला संपर्क रखिए और सच्छाए बात कीजिए भाईया के आत्मा के लिए प्रेक लिए उनकी फैमिली के लिए कीजिए और अच्छा काम करते रहिए जो जो चीप सपोर्टिंग जो सही करता है वह राज महर पंडे और मार्केट में फिर में और सॉंग नहीं चल रही है इसलिए वह की यह और चले नचले उससे क्या लेना देना है तो वो उनका इड़ेक है डी रंगा हरर मादे हरर मादे भया कैसे हैं चलिए थैंक्यू सो मच अब भी मैं घर पर आये था टैबल कर थक गया हूं हम लोग तिनों से कुछ कुछ काम कर रहे थे बड़े दिन बाद डिल मैंने बाद घर आया हूं तो थोड़े फैमली को टाइम और भया भी आज घर आये तो भी फैमली को टाइम देंगे आप लोग भी अपनी फैमली को टाइम देजे बहुत थी ज़्यादा ख्याल रखिए घर पे रहिए अगर ज़रुत नहों तो बहार न जाएए ठीक है लब यू अल और बहुत ज़दा ख्याल लोगो पैंडमिक ब